बोले श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो होए। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का वखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। लाल आगे आए बैठे इन तखत। दिन दस पंद्रह हुए, कथा सुनत है कान। तहाँ आए दीदार दिया, तुमको मेरी पहचान, तुमको मेरी पहचान। वह किशोर अति सुंदर।
सभी सुंदर साथ को Pranam Ji. आज बीतक के आठवां दिन, जहां हमने आज शुरुआत वह किशोर अति सुंदर स्वरूप खेला जो वृंदावन। यहाँ इस तीसरी दर्शन जो हम यहाँ पे धनी श्री देवचंद्र जी के द्वारा यहाँ होने वाला है, ये तीसरा दर्शन क्यों हो रहा है और किस प्रकार से हो रहा है, तथा हमने ये कहा था कल कि आज कि इस दर्शन पे कौन दर्शन साक्षात दे रहे हैं। अब हम ये जाने कि वो जो स्वयं देवापि जीव अंदर बैठे हुए हैं, जिसने कलाप ग्राम में इतना तपस्या किया था और आज जाकर वो कितने बरस के हो गए, वो देवचंद्र जी के शरीर है चालीस बरस का हो चुका है। चालीस बरस के होने के बाद अब क्या कर कहा जा रहा है कि हक के दिया दीदार। स्वयं चालीस बरस के बाद अब धनी श्री देवचंद्र जी को वहां पे भागवत के श्रवण के समय पे दर्शन होता है। एक अंधकारमयी रात है जहां पे कुछ दिखाई नहीं देता, वहां पे चलने में भी मुश्किल है, रास्ते पे अनेकों बाधाएं हैं।
लेकिन यदि हाथ में छोटा सा दिया भी हो तो चलने में आसानी होगी। भले ही हम एक कदम देख पाए, वो एक कदम के सहारे हम सौ कदम तक चल सकते हैं, लेकिन यदि वो दिया भी ना हो तो हमें ठोकर ही खाना पड़ेगा। संसार में आज दिन तक वो साधु मुनिजन और वो ऋषिगण वही ठोकर खा रहे थे, लेकिन आज एक अंधकारमयी रात्रि में स्वयं देवचंद्र जी अब उनके हृदय पे धामधनी पधार रहे हैं, जो स्वयं पूर्णिमा के एक चंद्रमा की तरह। एक अंधकार के रात में यदि पूर्णिमा के वो चांदनी खिल जाए तो वहाँ सब कुछ दिखाई देने लगता है। वहाँ पे अब स्पष्ट से वो रास्ता दिखाई देने लगता है कि हमें किस रास्ते पे चल के उस लक्ष्य तक पहुँचना चाहिए। तो उसी प्रकार से देवचंद्र जी के अंदर अब जो स्वरूप का लीला खेलने वाला है, जिसके कारण से उनका जीवन को पूर्णिमा के उस चंद्रमा से तुलना किया गया है, वही यहाँ पे कहा जा रहा है कि वही स्वरूप है जो वृंदावन पे खेला था और वो नित्य वृंदावन पे खेला था। और वो कौन है? वो स्वरूप है, ना कि रूप। यहाँ पे धन धनी स्वयं कह रहे हैं, पिया किए अति प्रसन्न, तीन बेर दिए दर्शन। सिर्फ एक बार नहीं, दो बार नहीं, वो तीन बार दर्शन यहाँ पे देने के लिए आए हुए हैं। और तीसरे दर्शन पे स्वयं साक्षात धामधनी यहाँ पे आए हुए। शुरुआत में हम चलते हैं, शुरुआत के उस दिनों में जब उनको प्रथम बार दर्शन हुआ था, वो किस समय पे और किस तरह से चल रहे थे। कच्छ के देश है, मरुभूमि का स्थान है और उनको कुछ भी पता नहीं, लेकिन मन में वो इच्छा थी कि परमात्मा को पाना है, इसीलिए उस प्रेम के कारण वहाँ स्वयं धामधनी पहली बार उनके हाथ पकड़ने के लिए आते। उसके बाद दूसरा दर्शन, अब थोड़ा सा ज्ञान उनका बढ़ जाता है, अब जाकर वो साधनारत है, वो ध्यान और समाधि लगाते हैं, तब जाकर वो ब्रज में पहुंचते हैं और बाल मुकुंद के उस रूप के अंदर बैठे हुए स्वरूप से अब वो वार्तालाप करते हैं, जिसके कारण वहाँ पे उनको दूसरे दर्शन होता है। लेकिन अब ये तीसरा दर्शन जो हम यहाँ पे देख रहे हैं, स्वयं देवचंद्र जी यहाँ पे बैठे हुए हैं और धामधनी यहाँ पे पूछते हैं कि क्या तुमने मुझे पहचाना? तब स्वयं देवचंद्र जी यहाँ पे कह रहे हैं कि मैं आपको इतना ही पहचान पाई कि आप मेरे धामधनी हो, आपको मैं इतना ही पहचान पाया कि आप मेरे प्रियतम हो, लेकिन इसके अलावा मुझे कुछ पता नहीं। वो जो आत्मा स्वयं ब्रज की उस लीला में जा चुके हैं, ब्रज की लीला में वो स्वयं जो 11 बरस का वो कन्हैया है उसका रूप को वो देख चुकी है, लेकिन यहाँ पे आने के बाद जो दर्शन अभी तीसरा हो रहा है उसमें वो कह रही है, वो आत्मा कह रही है कि मुझे इस स्वरूप जो दिखाई दे रहा है इसके विषय में मुझे पता नहीं है कि आप स्वयं कौन हो, लेकिन मेरा दिल कह रहा है कि आप धामधनी हो, मेरे प्रियतम। यहाँ पे इस चौपाई पे ज़्यादातर हम रूप और स्वरूप के विषय में व्याख्या करते हैं। यहाँ पे दर्शन देने वाला कौन है? स्वरूप कहा गया है। तो रूप और स्वरूप का व्याख्या भी करते हुए हमें समझना चाहिए, रूप का अर्थ है जो बाहरी चीजें दिखाई देता है उसको रूप कहा जाता है। जैसे आप आज एक बच्चे के रूप में हो, आज आप एक वृद्ध के रूप में हो, आज आप एक महिला के रूप में हो, लेकिन सब लोग यहाँ पे जितने भी बैठे हुए हैं वो आंतरिक रूप से स्वरूप कहा जाएंगे। और वो स्वरूप क्या है? वो चेतना है जिसके कारण से ये जो रूप है वो आ रहा है, प्रदर्शित हो रहा है। उसी प्रकार से जो आत्मा है, जो चेतना है, या संसार के लोग जो जीव कहते हैं, उस जीव के द्वारा उसी जीव को हम स्वरूप कहते हैं, और जो बाहरी प्रकटन जो शरीर है उसको रूप कहते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो है किशोर अति सुंदर स्वरूप खेला जो वृंदावन। तो वो जो किशोर है, रूप और स्वरूप के विषय में तो थोड़ा बहुत पता चल गया, लेकिन यहाँ पे फिर किशोर का शब्द भी आया। 11 बरस को क्या कहा जाएगा? 11 बरस के एक लड़के को बालक कहा जाता है, ना कि किशोर। किशोर उसको कहा जाता है जो लगभग उस समय की बात है जहाँ पे 16 साल के लड़के का शादी हो जाता था, इसीलिए उसको किशोर कहा जाता था। और वो उसका जो चेहरा है, उसका जो हाथ का मांस है और जो शरीर का बनावट है, वो उस समय पे 16 साल की उम्र पे अच्छा देखने के कारण वो परमात्मा कैसा बताया गया है Veda में, वो भी उसी प्रकार से युवा अवस्था में है, इस प्रकार से वर्णन किया गया है। इसीलिए यहाँ पे वह किशोर करके उनको दर्शाया गया। धामधनी यहाँ पे और कहते हैं, 3 बार दर्शन देने के बाद वो क्या कहते हैं कि वो कह रहे हैं कि वो वतन की बात बता रहे हैं उस इंद्रावती के सखी को जो श्यामा जी के मूल है। श्यामा जी यहाँ पे सबसे सिरदार आत्माओं पे है और वो स्वयं कौन है? स्वयं श्यामा जी है जो अभी यहाँ पे बैठी हुई है और दर्शन कर रहे हैं। अब धाम धनी किस प्रकार से यहाँ आगे बढ़ते हुए पूछते हैं?
कहिया तुम एतहि जानत अब बतावे हम।
तो धामधनी इस प्रकार से अपने श्यामा जी को पूछती हैं कि क्या तुम्हें सिर्फ इतना ही पता है? क्या इसके अलावा भी कुछ तुम्हें यदि पता हो तो बताओ। लेकिन श्यामा जी की आत्मा को कुछ पता नहीं। इस मोहजल के जब माया के अंधकार में हर कोई आ जाता है, जब फरामोशी छा जाती है, हम पहले ही कह चुके हैं उस परमधाम में हमने 3 बार इच्छा किया था कि हमें खेल देखना है। हम उस ब्रह्मांड से, परमधाम से, अक्षरधाम से होते हुए इस मृत्यु लोक तक आ पहुंचे, जहां पे हमने इस मायावी तन का धारण किया हुआ। इस मायावी तन के अंदर वो जीव बैठा हुआ है जो Adi-Narayan के द्वारा पैदा हुआ है, और जो Adi-Narayan के भी ऊपर बैठ के, अर्थात सिर्फ एक दृश्य के रूप में देख रहा है, एक दृष्टा के रूप में देख रहा है, उसको हम आत्मा कह रहे हैं, जो वो भी फरामोशी में है। तो वो जो फरामोशी और पर्दा में है, उसको किस प्रकार से पता हो सकता है कि वो स्वयं परमधाम से आई है, और किस प्रकार से उसको पता होगा कि धाम धनी स्वयं मुझे लेने आएंगे। तो इस प्रकार श्यामा जी को कुछ पता नहीं है। और जो सुंदर साथ आज भी ये चाहते हैं कि खुद अपने दम पे मैं उस धाम धनी को पालूं, वो कभी संभव नहीं है, क्योंकि स्वयं धाम धनी ने ये फरामोशी का पर्दा लगाया हुआ है। और जब तक हम ये आग्रह नहीं कर पाएंगे और जब तक हमारे दिल से ये पुकार नहीं उठेगा कि धाम धनी हमारे दिल के अंदर का पर्दा ना मिटा दे, तब तक हमारे दिल के पर्दा नहीं मिट सकता और तब तक धाम धनी से हमारा प्रत्यक्ष दर्शन नहीं हो सकता। तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी स्वयं श्यामा जी यही कहती हैं कि मुझे पता नहीं। श्री कृष्ण जी, राज जी तथा अनेकों भगवान के विषय में हम बातें करते आ रहे हैं, लेकिन जिस प्रकार आज समाज में हम दो प्रकार से बढ़ चुके हैं, हो सकता है समय आते आते ये समाज और विभाजित होता जाए, क्योंकि ये कलयुग है और कलयुग में समाज में अहमता की चरम अवस्था आ जाती है, मोह की चरम अवस्था में आ जाती है, जहाँ पे परमात्मा नगण्य जैसे हो जाते हैं, परंतु अपना जो व्यक्तित्व है, अपना जो अहम है, वो सर्वोच्च शिखर पे आ जाता है। इस कारण से आज लोग अपने वर्चस्व के लिए, अपने गलती के लिए वो क्या करते हैं, एक नया ग्रंथ निकाल देते हैं, जिस प्रकार से एक व्याकरण आचार्य ने किया था। एक व्याकरण आचार्य ने सिर्फ थोड़ा सा गलती करने के बाद जब उनके विद्यार्थी ने ये कह दिया कि आचार्य जी आपने व्याकरण के सूत्र में एक छोटा सा गलती किया है, और उन्होंने अपने आप को प्रमाणित करने के लिए एक बड़ा सा ग्रंथ रच दिया, जिसके कारण से आज वो खुद तो गलती कर ही बैठे, लेकिन दूसरे को भी गलती करने में वो आगे बढ़ाए, जिसके कारण से आज को सब उनको धिक्कारते हैं। उसी प्रकार से आज यदि हमें ये पता है कि स्वयं देवचंद्र जी को किसने दर्शन दिया, और यदि वो दर्शन देने वाला स्वयं अक्षरातीत है, तो हम उस अक्षरातीत को नाम मानकर क्यों दूसरे भगवान को मानते हैं और क्यों हम उनको पूजते हैं, जिसके कारण हम ये सोचते हैं कि हम उस परमधाम तक जा सकें। आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे जो दर्शन हुआ है, दर्शन में स्वरूप के विषय में जो कुछ भी आया हुआ है, वहाँ पे धामधनी अपने नवरंग आत्मा को जो बीतक लिखा गया है उसके अंदर वो कहते हैं कि रंग रंग अनंत रंगे, जिस प्रकार से रंग के अंदर भी अनंत रंग खिलता है, उसी प्रकार से धामधनी के जो पाग है, पाग रंग सुंद सिंदुरिया सोए। धामधनी के कहते हैं कि जो पाग है धामधनी के वो सिंदुरिया रंग का है। लेकिन यदि रास ग्रंथ के अंदर हम देखें तो वहाँ पे लिखा गया है कि मस्कत, ये जो मस्तक है, जो सिर है, उसमें मुकुट सुहामन दिख रहा है। इस प्रकार से रास में वर्णन आता है। तो जो रास बिहारी श्री कृष्ण जी है और जो स्वयं परम धाम में बैठे हुए साक्षात राज्य हैं, उनमें कितना अंतर है हम ये प्रश्न रूप से सिर्फ एक वस्त्र के कारण भी देख सकते हैं। अब यदि हमें वस्त्र की तुलना नहीं करना, अब हमें शास्त्र के उस चीज में नहीं पढ़ना, तो चलिए आज शास्त्र को छोड़ देते हैं। यदि शास्त्र को छोड़ दे तो हमें किसको देखना चाहिए? शुरुआत के दिन में चले, अभी इस स्थिति में तारतम्य ज्ञान हमारे पास है तो हम तारतम्य ज्ञान को ही प्रमाण मानते हैं। जिस समय में तारतम्य ज्ञान नहीं था उस समय में हमने भागवत को देखा, हमने Veda को देखा, हमने दर्शन शास्त्र को देखा। जब ये चीजें भी नहीं थे तब संसार था, संसार भी नहीं था तो क्या था?
जब संसार भी नहीं था, इस संसार के ना भगवान थे, ना राम थे, ना कृष्ण जी थे। तो इस प्रकार से जब संसार ही नहीं था तो वो एक परमात्मा थे, एक सत्य थे, और वही परम धाम के, जिसको हम धर्म कहते हैं, जिसको हम अभी Prannath कहते हैं, जिसको हम सत्य कहते हैं, वही थे। तो आज हम जो संसार पैदा होने के बाद जिसका नाम गर्गाचार्य जी ने रखा ब्रज के उस लीला में, तब उस लीला के जो कृष्ण जी हैं उस नाम को हम क्यों पूजते हैं? और मैं ये नहीं कहता या वाणी भी ये नहीं कहती कि उनके जो गुण है उनको नहीं पूजना चाहिए। श्री कृष्ण जी एक योगेश्वर श्री कृष्ण जी के रूप में कहा जाते हैं, स्वयं उनके गुण को पूजना चाहिए। ग्यारह बरस और बावन दिन वाले श्री कृष्ण जी को पूजना चाहिए, जो रास बिहारी जिसके अंदर स्वयं धामधनी बैठकर लीला कर रहे हैं उस स्वरूप को पूजना चाहिए। और जो तीसरा दर्शन दिया है उन स्वरूप को पूजना चाहिए, साक्षात धामधनी को पूजना चाहिए। लेकिन जो रूप बाहरी दिखता है और जिस रूप के कारण हमारा स्वार्थ पूर्ण होता है उस रूप को कभी भी पूजना नहीं चाहिए। और उसको त्यागते हुए हमें क्या करना चाहिए? उस स्वरूप का पूजन करना चाहिए, उस साक्षात धाम धनी का हाथ पकड़ना चाहिए। यही इस प्रकार से हम इस चौपाई के द्वारा कुछ शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। अब देवचंद्र जी को जब ये पूछा जाता है कि तुम्हें कुछ भी पता नहीं, तो मैं अब तुम्हें ये बताऊंगा कि तुम कौन हो, तो वहाँ पे चौपाई के द्वारा स्वयं धामधनी कहते हैं, धर्या नाम सुंदरबाई, तुम्हारा नाम सुंदरबाई है, तुम कौन हो? ब्रह्म सृष्टि मीने सिरदार, तुम जो ब्रह्म सृष्टियों में बारह हजार ब्रह्म सृष्टि में सबसे सिरदार शिरोमणि श्यामा जी हो, और सब जो भी ब्रह्म आत्माएं हैं वो तुम्हारे कौन है? तुम्हारे अंग है। तो तुम ही वही ब्रह्म सृष्टि हो जो अपनी इच्छा के कारण इस संसार पे आए, जिसने ब्रज और रास की लीला पे यहाँ पे दुख की खेल को देखा, और जब तुम्हारे वो इच्छा फिर पूर्ण नहीं हुआ तब जाकर इस संसार में, इस जागनी के लीला में तुम फिर से तीसरी बार आए, तब जाकर उनको थोड़ा सा भान होता है। लेकिन फिर भी जब भी वो कह रहे हैं उस अवस्था में वो भागवत के कांजी भट्ट के सामने है, लोग सब लोग वहीं सामने बैठे हुए हैं, लेकिन सिर्फ वो ही वहाँ पे दर्शन कर रहे हैं। अब सुनने में अचंभ लगता है कि सिर्फ यही आंखों से स्वयं धामधनी को वो देख रहे हैं, लेकिन यही आंख जो दूसरे के पास भी है वो देख नहीं पा रहे। तो इसको समझाने के लिए हम एक उदाहरण दे सकते हैं। जिस प्रकार जैसे इसी समय में भी यदि किसी को यहाँ पे आलस्य जग जाए, किसी को मोह जग जाए मन के अंदर, तो आंख खोले खोले भी वो घर तक पहुंच सकता है। आंख खोलते खोलते भी उसके अंदर अनेकों लीला चल सकती है। तो वो स्वयं धामधनी है जो आंख खोले खोले अंदर के उस दृष्टिकोण के अंदर स्वयं साक्षात्कार दे सकते हैं। तो उस प्रकार से धनी श्री देवचंद्र जी को जब उन्होंने इतना तप और तपस्या करने के बाद आज उनको ये दर्शन देके ये बताया जा रहा है कि आप स्वयं श्यामा जी हो और मैं आपका आशिक हूँ और आप मेरे माशुक हो। तो अब धामधनिया और क्या कहते हैं?
ये भागवत कागत तुम्हारा सो तुम्हें खुले कलाम।
भागवत के विषय में हमने कल ही खुलासा कर लिया था। भागवत तुम्हारा कागज है जहाँ पे ब्रज और रास की लीला के विषय में तुम्हें सब कुछ बताया गया है, लेकिन जो ये संसार है और जो ये भागवत है वो कौन खोल सकता है? वो वही खोल सकता है जो ब्रह्म सृष्टि होंगे, वो वही खोल सकता है जो पार के पार के भी पार जो रहता है, और वो स्वयं ब्रह्म आत्माएं होंगी जो इस दुनिया पे आएंगे और एक मानव तन के अंदर रहते रहते ही जब पारवतन जो सुहागनी ताकि नेक कहूँ पहचान, जब वो ब्रह्म सृष्टि जो यहाँ रहते रहते उस परम धाम की ओर देखती है, वही ब्रह्म सृष्टि यहाँ पे उस भागवत के खुलासा भी कर सकती है। तो इस प्रकार तुम्हारा जो कागज है वो भागवत है, और भागवत को लेकर तुमने ये जाना कि तुमने ब्रज और रास में क्या किया, तभी तो हम यहाँ पे आज बता पा रहे हैं। लेकिन मैंने और इस प्रकार से हमने ये समझा कि भागवत जो कागज है उसके बाद आज हमारे पास जो तारतम्य ज्ञान है वो क्या है, वो मूल है, और हमें भागवत को पढ़ना चाहिए या नहीं वो भी हमने जाना था कल। और जो पांचवी कक्षा का पढ़ाई है वो पढ़ने के बाद हम हमें दसवीं कक्षा की ओर ही जाना चाहिए, ना कि अब हमें चौथी तीसरी दूसरी करके हमें फेल होता रहना चाहिए। हम ये सब समझ चुके हैं। तो इस प्रकार से जो भागवत का ज्ञान है और परम धाम का ज्ञान है, तो हमें कौन सी ज्ञान को पकड़ के अब धामधनी के चरण को पकड़ना चाहिए, इस प्रकार से हम जाने और आगे बढ़े।
अब तुम्हें पूछना होए सो पूछ ल्यो तुम।
तो यहाँ पे धामधनी यही कहते हैं कि यदि तुम्हें और कुछ पूछना है तो मुझसे पूछ लो।
वरना इस समय में जो साक्षात मैं दर्शन दे रहा हूँ, अब इसके बाद मैं दर्शन देने वाला नहीं हूँ। तब देवचंद्र जी ये पूछते हैं कि यदि आप अब इसके बाद कहाँ जाने वाले हो, तो इसके बाद धामधनी कहते हैं कि मैं आकर आपके हृदय पे बैठूंगा। हम स्वयं उस सेवा पूजा में देखें जहाँ पे हम सेवा पूजा करते हुए यही कहते हैं कि वो पूर्ण स्वरूप जिसने हमें और श्यामा जी को पूर्ण स्वरूप में दर्शन दिया है, वो ही स्वरूप है जो यहाँ पे आने के बाद अपने जो सखियाँ हैं उस भूली हुई सखियों को जगाना चाहते हैं। वो भूली हुई सखियाँ कौन है और कहाँ रहते हैं? ध्यान से यदि देखते हैं तो इस संसार एक गोल ब्रह्मांड है। गोल ब्रह्मांड में लगभग 220 देश हैं। उस देशों में भी अनेकों राज्य हैं जिसमें लगभग 7 बिलियन लोगों से भी ज़्यादा लोग रहते हैं आज। उसमें से 12,000 सखियां यहाँ इस दुनिया पे आई और जागते हुए अपने आप को परमहंस कहलाए और स्वयं कसनी करते हुए उस धामधनी के तरफ आगे बढ़े। लगभग इस समय पे गिनती करते हुए 500 से ऊपर तो हमें पता है कि ब्रह्म सृष्टि जाग चुके हैं। अब जो बचे कुचे ब्रह्म सृष्टियां हैं जो भारतवर्ष में हैं और जो बाहरी तरफ है, वो कितने लोग हैं जो इस ज्ञान को सुन पाते हैं, वो कितने लोग हैं जो सृष्टियां हैं जो इस प्रकार से चर्चा को सुनते हैं और मनन करते हैं, वो कितने ब्रह्म सृष्टियां हैं जो ज्ञान को सुनने के बाद चितवनी के माध्यम से धामधनी की ओर जाना चाहते हैं। तो इस प्रकार से स्वयं धामधनी इसीलिए ही आए हैं कि वो श्यामा जी को मार्ग निर्देशन कर सके। लेकिन सिर्फ श्यामा जी के लिए वो नहीं आए, श्यामा जी के लिए इसीलिए आए थे कि वो अब Nijanand का जो संप्रदाय हम अपना कहते हैं, सिर्फ एक नाम के लिए हम Nijanand संप्रदाय कहते हैं, लेकिन उस Nijanand जो अपना आनंद की ओर जाने वाला है वो आज से शुरू होने वाला है। अब जो संस्थापक स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी हैं, अब उनको क्या करना है? उनको स्वयं अपने सखियों को ढूंढना है और वो कहाँ-कहाँ भटकते हैं और किस प्रकार से वो अपने सखियों को ढूंढते हैं। तो इसीलिए धामधनी यहाँ पे आते हैं और उनको जगाते हैं।
फेर के अदृष्ट भए प्रफुल्लित हुआ मन।
तब जाकर उनके हृदय के अंदर स्वयं धामधनी आकर बैठ जाते। धामधनी स्वयं किस रूप से आए हुए? हम सबको पता है कि एक मानव शरीर के अंदर स्वयं देवचंद्र जी भी एक मानव शरीर के अंदर ही आए थे। और मानव शरीर के अंदर जब कोई शक्ति प्रवेश करता है तो वो क्या उसका रूप बदल जाता है? नहीं, जो हृदय के अंदर, जो अंतस्करण के अंदर जुड़ा हुआ आत्मा है, उसका भाव अब कहाँ पे जुड़ती है? वो आत्मा अब उस परम धाम के परात्म से जुड़ती है और वो परात्म अब स्वयं धामधनी के उस नज़र से जुड़ती है, उस 25 पक्षे से जुड़ती है जो स्वयं अपना घर है। तब जाकर वो ये पहचानती है कि मेरा घर क्या है, मैं कहाँ से आया हूँ और मुझे जाना कहाँ पे है। शुरुआत के दिनों में हमने ये जाना था कि हमें यहाँ पे आने के बाद हमें क्या जानना है। अब स्वयं श्यामा जी को ये पता चल चुका है कि मेरा जो स्वामी है उसका पातशाही इस दुनिया में कितना है, क्योंकि उन्होंने सब कुछ भोगते हुए आए हैं। वो सन्यासी के पास भी गए हुए हैं, वो अनेकों ब्राह्मणों के पास भी गए हैं और उन्होंने अनेकों कसनी भी किया हुआ है, जिसके कारण से उनको पातशाही का पता चला। और आज स्वयं जब हृदय में वो अंकुर आ चुकी है, हृदय में स्वयं जब साक्षात्कार हो चुका है, तो उनको अब वो परम धाम की प्रेम के विषय में भी अब पता चला है। तो अब जो श्यामा जी फरामोशी में थे, अब इथी बैठे, इसी जगह पे बैठते हुए, इसी पृथ्वी पे बैठते हुए अब वो कहाँ पे देख सकती है? वो स्वयं परम धाम में देख सकती है। और वो स्वयं जो ब्रज की लीला है और जो रास की लीला है, वो र-, ब्रज और रास की लीला को भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार से जब उनके हृदय में स्वयं साक्षात धामधनी बैठ जाते हैं तो ज्ञान भी आता है और प्रेम की रस भी बहने लगता है। तब जाकर स्वयं अब वो किस प्रकार से यही सोचते हैं कि जो ज्ञान मेरे अंदर है वो किस प्रकार से मैं दूसरे सुंदर साथ को बांटूं, किस प्रकार से मैं दूसरे को पहचान सकता हूँ। तो धामधनी से एक बार पूछ भी ले जाते हैं कि क्या मैं अपने सुंदर साथ को पहचान सकता हूँ भी या नहीं। तो धामधनी यही कहते हैं कि तुझे कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, जो करना है मैं करूँगा।
लेकिन आज समाज में इतने लोग हैं जो चर्चा और प्रवचन करते हैं, जो धामधनी के वाणी और बीतक को ही प्रचार करते हैं, तारतम ज्ञान देते हैं, लेकिन कहते क्या है कि वो सुंदर साथ मेरा है और वो सुंदर साथ को किसने जगाया है? स्वयं मैंने जगाया है। लेकिन धामधनी यहाँ पे यही कह रहे हैं कि हे तू श्यामा जी, तुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, जो कुछ भी करूंगा मैं ही करूंगा। ये है चौथा दिन की लीला, और जब तक छठवें दिन की लीला समाप्त नहीं हो जाता तब तक भी सुंदर साथ के अंदर बैठकर कौन लीला कर रहा? स्वयं वही धामधनी लीला करते हैं जो उस ब्रह्म सृष्टियों के ऊपर बैठ के, तब जाकर आज तक जागरणी की लीला प्रारंभ हो रही है और आज दिन तक वो ब्रह्म सृष्टियों के पहचान हो रही है। तो इस प्रकार से जब उनको कह दिया जाता है तो वो निर्धक्क होके अब यही सोचते हैं कि मैं पहले प्रथम बार किसको जाके ये ज्ञान का बात सुनाऊं जिससे वो ये जान पाए कि ब्रज रास और जो परमधाम है वो अब मूल ज्ञान है। अब जब आगे बढ़ते हैं वो
एक ठौर कथा मिने भाई गांगजी देत श्रवण।
गांगजी भाई जो स्वयं देवचंद्र जी के साथ ही बैठते थे, स्वयं भागवत वो भी सुनते थे, लेकिन गांगजी भाई वहीं बैठे रह गए और देवचंद्र जी को दर्शन हो गया। आत्मा दोनों के पास है, दोनों के पास ही उस परमधाम की ब्रह्म आत्माएं है और दोनों का हृदय ही अर्श है। लेकिन एक लीला रूप से श्यामा जी सिरदार होने के कारण, प्रथम बार उनके तप करने के कारण और उस जीव में और उस श्यामा जी के हृदय में स्वयं धामधनी के तड़प होने के कारण आज पहली बार उनको दर्शन हुआ। अब गांगजी भाई वहीं पे रहते हुए जब वो वहाँ से चर्चा से उठ के आते हैं, देवचंद्र जी कई दिन हो चुके हैं भागवत सुनने के लिए अब नहीं जाते, भागवत से अब वो दूर हो चुके हैं। लेकिन अब जिस प्रकार से गांगजी भाई सामने आते हैं और वो गांगजी भाई को देखते हैं और लगता है कि मुझे इनको कुछ बताना चाहिए, तब जाकर वहाँ पे दोनों का वार्तालाप होता है। कईयों बच्चे हैं जो हमारे आज सीरियल देखते हैं, कईयों वृद्ध हैं जो सीरियल पे ही विश्वास करते हैं, ना कि हमारे बीतक के चौपाइयों में। सीरियल में ये दिखाया गया है, जब मैंने देखा था तो गांगजी भाई आते हैं तो बड़ा सा चमक उठता है पीछे की ओर, तब जाकर वहाँ पे देवचंद्र जी ये पहचानते हैं कि ये चमकने वाला व्यक्ति कौन है, स्वयं स्वयं उस परम धाम की आत्मा हो सकते हैं। लेकिन इस संसार में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसको तुरंत देखने के बाद ये पता चल जाए कि ये परम धाम की आत्मा है। हम ये नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ वितक में आगे जाकर हम देखते हैं स्वयं देवचंद्र जी के पुत्र हैं बिहारी जी, जिसके अंदर आत्मा है, स्वयं औरंगजेब है जिसके अंदर आत्मा है। तो हम किस प्रकार से कह सकते हैं कि जो यहाँ पे गलत करता है, जो दूसरे का खिंचतान करता है, हम किसी को ये ना कहें कि वो ब्रह्म सृष्टि नहीं है। हम खुद के ऊपर देखें कि हम ब्रह्म सृष्टि के लक्षण पर चल रहे हैं या नहीं, तब जाकर अब हमें ये पता चलेगा कि हम किस स्थान तक पहुंच सकते हैं। इसीलिए जब ये गांगजी भाई सामने आते हैं और देवचंद्र जी देखते हैं, प्रथम बार में वो कभी भी शुरुआत में परम धाम की बात नहीं करते, वो शुरू करते हैं भागवत के ज्ञान से जो वो सुन के आ रहे हैं। तो वो ब्रज और रास के ही ज्ञान से शुरू करते हैं। ब्रज की जो लीलाएं हैं वो बताते हैं। ब्रज में जब रास की ओर जाते हैं, जब वहाँ पे सखियाँ पूर्णतया से जो दूध दो रही थी और जो बच्चे को दूध पिला रही थी उसको छोड़ने के बाद भी और रास के लीला में जाने के बाद भी क्यों उनके पति ने उनके पत्नियों को स्वीकार किया, क्यों उनके पति को ऐसा लगा ही नहीं कि वो सखियां गई ही नहीं। तो जब इस प्रकार के प्रश्न उनको पूछा जाता है तो वो सोचते हैं कि ये जो देवचंद्र जी है ये किस प्रकार से ज्ञान ला रहे हैं। भागवत सुनने के लिए मैं भी बैठा हूँ और भागवत सुनने के लिए स्वयं देवचंद्र जी भी बैठे हैं, लेकिन दोनों में और मुझ में क्यों अंतर है? तो इस प्रकार के जब प्रश्न अंदर उठता है तब जाकर वहाँ पे स्वयं गांधी भाई पूछते हैं कि आपके पास ये ज्ञान कहाँ से आया। तब जाकर यहाँ देवचंद्र जी उनको पात्र मानते हैं। विद्या ददाति विनयम, विनयम ददाति पात्रता। जब तक विद्या नहीं होता तब तक हमारे पास पात्रता नहीं आ सकती। विद्या हम किसको कह रहे हैं? योग दर्शन के जो रूप है उसमें तो ये कह दिया गया है कि हमें विद्या उसी को मानना चाहिए जिसमें हमें ये पता चले कि चेतन और जड़ में अंतर क्या है। चेतन को चेतन ही मानना, चेतन को जड़ नहीं मानना, वो क्या है? विद्या है। लेकिन चेतन को यदि हम उस जड़ को क्या कहेंगे, चेतन कह देंगे, तो वो क्या है? अविद्या है। तो उसी प्रकार से आज हम अविद्या में हैं, उस कारण से हम उस पात्रता के उस ओर नहीं जा पाए।
विद्या जो हमें दिया जा रहा है, अब यहाँ पे हम संसार की ओर ना देखकर खुद की ओर देखें। जो शरीर है हमारे पास, हम किसको चेतना मान रहे हैं? जब ये शरीर हमें दिखाई देता है तो शरीर को ही हम चेतन मान लेते हैं। आखिर आकर आप और हमें जो कोई भी पूछ लेता है कि हम कौन है, तो हम क्या कह देते हैं? हम कैसे कितना सुंदर हैं, जब कोई पूछता है तो हम किसके ऊपर देखते हैं? तो सब हम चेतना अपने शरीर के ऊपर घटाते हैं, जिसके कारण से हम उस अविद्या के रूप के दलदल में फंसते रहते हैं। लेकिन गांगजी भाई है जो अब विद्या की ओर अग्रसर हो रहे हैं और वो पात्रता की ओर अग्रसर हो रहे हैं, इसीलिए उस पात्रता को देखते हुए अब धामधनी स्वयं उनके उस पात्र में सिंहनी के वो दूध गिराने के लिए अब कुछ कहती है। वो क्या कहते हैं?
जब कथा से उठते तिन आगे कहे वचन।
तब जब कथा से उठ के जब गांगजी भाई आए हुए थे, यहाँ पे हमने देखा कि उन्होंने बात को स्वीकार भी कर लिया और उन्होंने पात्रता भी दिखा दिया। तब जाकर उनको कहा जाता है कि ब्रह्म सृष्टियाँ कौन है, कहाँ से आई है और कहाँ पे जाना है। तब जाकर उनके हृदय पे वो बैठ जाता है। लेकिन अब गांगजी भाई का एक प्रश्न है। गांगजी भाई पूछते हैं कि जो ब्रह्म सृष्टियाँ हैं इस संसार में, आप किस प्रकार से जगाने वाले हो, किस प्रकार से वो परम धाम की आत्मा है, वो किस प्रकार से आप कहोगे? तब यहाँ पे स्वयं धामधनी श्री देवचंद्र जी कहते हैं कि भले ही वो आकार पे आए हो, आकार पे अर्थात इस मनुष्य तन के जो आवरण है वो ओढ़ के आए हुए हो, परंतु वो क्या करेंगे? वो अवश्य ही उस वतन को ढूंढेंगे, वो अवश्य ही अपने दिल में उस परमात्मा की प्यास रखेंगे। और जब उसको थोड़ा सा भी कोई संकेत मिल जाएगा तब मैं क्या करूंगा, उसको बुला लूंगा। तब जाकर फिर से गांगजी भाई ये कहते हैं, ये संसार कैसा है, बड़ा विकराल है, यहाँ पे बड़े-बड़े मछलियां हैं जो छोटे-छोटे मछलियां को तो खाते ही हैं, लेकिन ये संसार में हर कोई फिसलता है। जो माया है वो माया हमें किस प्रकार से फिसला रहा है इस संसार पे। भले ही हमें तारतम्य ज्ञान हो चुका है, लेकिन फिर भी हम फिसलते इस माया में, इस काम क्रोध रूपी जल पे, जिसके कारण से हम धामधनी के उस चरण कमल को भी छोड़ देते। तो उसीलिए गांगजी भाई यही कह रहे हैं कि किस प्रकार मैं अपने सुंदर साथ को अपने धामधनी के चरण कमल तक ला सकता हूँ। तब धामधनी यही कहते हैं कि मैं अब आड़ी का लीला दिखाऊंगा, जिसके कारण वो स्वयं जो ब्रह्म आत्माएं होंगे वो मेरे पास आएंगे तथा उस लीला को देखकर वो क्या करेंगे, जुड़ जाएंगे। तो इस प्रकार से जब उनको ये कहा जाता है तो वो अपने घर पे देवचंद्र जी को बुलाते हैं और देवचंद्र जी को बुलाने के बाद वहाँ पे चर्चा और ज्ञान की सत्संग होता है।
पहले कहो श्री देवचंद्र जी के कबीले के नाम।
तो इस प्रकार से जो वर्णन आया है कि किस प्रकार धामधनी ने स्वयं दर्शन देते हुए श्यामा जी के जो स्वरूप है उसका पहचान करवाया, किस प्रकार से गांगजी भाई स्वयं अपने सुंदर साथ को जागनी कराने के लिए अब किस प्रकार धामधनी को अपने घर की ओर ले जाते हैं। तो घर की ओर ले जाने के बाद अब यहाँ पे बीतक पे एक कबीला का नाम दिया हुआ है, अर्थात परिवार का नाम दिया गया है जो धनी श्री देवचंद्र जी के लौकिक परिवार का नाम है। तो वो परिवार का नाम क्या-क्या है?
मूल श्री देवचंद्र जी उतरे है अरस से।
तो स्वयं धामधनी श्री देवचंद्र जी स्वयं उतरे हुए हैं अर्श से, और उनके जो अर्श से आए हुए यहाँ पे अलौकिक जो परिवार है वो तो अलग ही है, लेकिन जो लौकिक परिवार है, लौकिक परिवार किसको कहते हैं? लौकिक परिवार जो इस लोक से जुड़ा हुआ है, जो रक्त से, जो शरीर से जुड़ा हुआ है, वो परिवार लौकिक कहा जाता है। वो लौकिक परिवार जो इस संसार के हर मायावी क्षेत्र में तो साथ दे सकते, लेकिन उस अलौकिक में हो सकता है साथ ना दे, हो सकता है वो दज्जाल का काम करे। तो वो लौकिक परिवार के बारे में अब जाकर यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो लौकिक परिवार में प्रथम कौन है?
जमुना बहिन कहित है थारो मेघा भाई दोय।
जमुना बाई और मेघा बाई का जो यहाँ पे नाम आया हुआ है वो तो गांगजी भाई के परिवार से रहते हैं, लेकिन हम देवचंद्र जी के विषय में कह रहे हैं। देवचंद्र जी के पत्नी का नाम है लीलबाई। लीलबाई के द्वारा यहाँ पे उनका पुत्र होता है बिहारी जी और पुत्री के नाम है जमुना जी। तो इस प्रकार से एक परिवार का प्रसंग यहाँ पे चल जाता है और धीरे-धीरे जब वो गांगजी भाई के ही उस घर पे रह रहे हैं तो उनका सदस्य का नाम भी यहाँ पे लिया जाता है। थारा भाई के रूप में, मेघा भाई के रूप में यहाँ पे कह दिया जाता है। उनकी पत्नियां भी हैं जो धामधनी के ऊपर समर्पित हैं, तो यहाँ पे उनका नाम भी कह दिया जाता है। तो इस प्रकार से जब धामधनी के ऊपर वो पूर्णतया समर्पित हो जाते हैं तो अब अलौकिक जो परिवार है उसके विषय में यहाँ पे कहा जाता है।
अलौकिक परिवार कौन है? जो लोक से परे हो, जो इस संसार से परे का परिवार हो, उसको अलौकिक परिवार कहा जाता है। और वो अलौकिक परिवार हमेशा कौन हो सकता है? वो इस शरीर से परे, वो आत्मा से जुड़े हुए ही हो सकते हैं जो उस परमधाम से आई हुई है। तो उस परमधाम से आई हुई जो आत्माएं हैं वही हमारे स्वयं साक्षात कौन है? अलौकिक परिवार है। इसीलिए यहाँ पे आने के बाद अब स्वयं यहाँ पे कुछ क्या नाम किया लिया जा रहा है।
प्रथम कहो हरिदास की राधा वल्लभी नाम।
तो शुरुआत में यहाँ पे हरिदास जी का नाम लिया जाता है, जिस दिन में वो शुरुआत में राधा वल्लभी मार्ग से होते हुए ही उस ब्रज का दर्शन कर पाए और तब जाकर वो उनका नाम लिया जाता है। हरिदास जी का पत्नी का नाम यहाँ पे नहीं दिया गया है, उनके पुत्र का नाम का वर्णन किया जाता है। उनके पुत्र के जो पत्नी है वृंदा मूली, तो उन, उनका नाम भी यहाँ पे लिया गया है और जो पुत्र वृंदावन है उनका नाम भी यहाँ पे लिया जाता है। तो उस प्रकार से जो अलौकिक परिवार है उनके नाम यहाँ पे स्पष्ट होता है। लेकिन जो आने वाले जो सुंदर साथ हैं जिसका आगमन होने वाला है वो भी अलौकिक रूप के घटना के क्रम में जुड़ जाते हैं, जो आगे कहते हैं।
पहले दिन इस्लाम में गांगजी भाई धरे कदम।
तो पहले दिन इस्लाम में गांगजी भाई धरे कदम। इस्लाम का अर्थ Nijanand कहा जाता है, इस्लाम का अर्थ शांति का मार्ग कहा जाता है। लेकिन आज जो इस्लाम कहा जाता है इस समाज में या अन्य देश में, आज Hindu वर्ग इस्लाम का अर्थ नहीं जानता। और मुझे नहीं लगता कि जो कुरान पक्ष मानने वाले भी हैं वो इस्लाम का अर्थ जानते होंगे। वरना जो इस्लाम मानने वाले हैं, जो शांति के मार्ग में चलने वाले हैं, वो किस प्रकार से दूसरे के गला को काट सकते हैं, वो किस प्रकार से अपने ही भाई को उस बम से उड़ा सकते हैं। लेकिन आज वो ज्ञान ना होने के ही कारण कि इस्लाम क्या है, वो Nijanand का मार्ग क्या है, आज यहाँ पे हत्या अत्याचार होता है। लेकिन वो Nijanand का मार्ग है जहाँ पे पहली बार गांगजी भाई ने प्रवेश किया। वही गांगजी भाई है जिसके कारण स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी वहाँ पे किसी सुंदर साथ को कुछ कह पा रहे हैं। वो ये कह पा रहे हैं कि तुम कहाँ से आए हो, वरना उनको कौन सा स्थान मिलता। लेकिन धनी जी ने ये स्थान बना दिया और वो ही इस्लाम के प्रथम व्यक्ति थे, इस प्रकार से यहाँ पे कह दिया गया। आगे बढ़ते हैं।
भाई गोविंद जी रहे न दाखिल निज धाम।
तो इसी प्रकार से भाई गोविंद जी भी यहाँ पे जुड़े हुए हैं। जिस प्रकार से सुंदर साथ का आगमन होता है, वहाँ पे शुरुआत के दिनों में पहले ही कहा गया कि धनी श्री देवचंद्र जी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, लीला दिखा रहे हैं। वो स्वयं कृष्ण जी के रूप में आते हैं, कृष्ण जी के लीला को दिखाते हैं और ब्रज और रास की लीला को दिखाने के बाद ही वहाँ पे सुंदर साथ आने का आगमन होता है। यदि उस समय पे ज्ञान की चर्चा होता और सिर्फ तारतम्य ज्ञान की ही बातें होती है तो वहाँ पे जो तेरह सौ, तीन सौ तेरह सुंदर साथ का भी जो जागनी होता वो भी नहीं होने वाला था। जिस प्रकार से आज चमत्कार में हर कोई भूला पड़ा है, हर कोई चमत्कार में फंसना चाहता है, हर कोई उस चमत्कार को देखना चाहता है। आज हमारे समाज में भी ये बातें आ चुकी है, हमारे इस छोटे-छोटे बच्चों में भी ये दिखने को मिलता है कि कोई योगी पुरुष हो और वो उड़ के दिखाए तो हाँ, मैं मान सकता हूँ कि उनके पास शक्ति है। यदि मैं कुछ इच्छा करूँ और वो मेरे सिर के ऊपर हाथ धर दे और आशीर्वाद दे दे तो मैं मानूं कि हाँ, सच में इनके अंदर ब्रह्म आत्मा है। बड़े लोग ये चाहते हैं कि मेरे घर के जो दुख है वो ठीक हो जाए जब मेरे Satguru मेरे पास आ जाए। तो इस प्रकार के जो इच्छा करते हुए और चमत्कार की इच्छा करने से अब वहाँ पे क्या फैल रहा है, यहाँ पे एक उदाहरण आता है। बुद्ध जी का एक शिष्य है जो तप में माहिर है। जब वो भिक्षा मांगते हुए जा रहा है, उस समय पे वहाँ के लोग जो गांव के होते हैं वो कहते हैं कि तू सब जितने भी साधु है वो ढोंगी है, ना तुम्हें कुछ पता है ना कुछ आता है, लेकिन सिर्फ तुम लोग क्या करते हो, भिक्षा मांगते हो, और तुम्हारा जो गुरु है वो भी ऐसा ही ढोंगी है। तब जाकर उस शिष्य को क्रोध आता है और वो क्रोध के कारण अब जाकर अपनी सिद्धि को प्रदर्शित करता है। वो बैठता है और अपने आप को अपने जमीन से थोड़ा सा ऊपर उठा के वो दिखा देता है। और जब वो दिखाने के बाद वो चमत्कार वो व्यक्ति देखता है तो वो जय जयकार लगाता है कि आप जैसा साधु मैंने कहीं पे भी नहीं देखा। और जब उस साधु को लेकर वो बुद्ध जी के आश्रम तक पहुंचते हैं, तब बुद्ध जी अब उस शिष्य को कहते हैं कि तुम इस आश्रम से निकल जाओ। मैंने पहले भी कहा था कि चमत्कार दिखाने से थोड़ी क्षण के लिए तो लोग आ जाएंगे, लेकिन बाद में यही लोग क्या करेंगे।
ये लोग हमारे ही दुश्मन बनेंगे। यही लोग ज्ञान के बस में ना होने के कारण अब जाकर अज्ञानता में फंसने से वो बुराई के रास्ते पे चलेंगे, इस प्रकार से वो बताते हैं। आज हमारे समाज में जो चमत्कार ढूंढते हैं वो किस रास्ते पे चल रहे हैं हम सबको पता है। तो इस प्रकार से जो समाज है, हम किसी को भी चमत्कार जो जाहिरी है वो नहीं देखना चाहिए। जाहिरी थोड़ी क्षण के लिए होता है, लेकिन जो बातूनी मेहर है और जो बातूनी जो चमत्कार है, यदि उसको देख सकें तब जाकर हम ब्रह्म सृष्टियों के लक्षण को भी देख सकते हैं और उस धनी के प्रेम को भी देख सकते हैं। यदि हम देखना चाहें तो वो प्रेम क्या है? सृष्टि उत्पन्न हुई किसके कारण, किसके लिए? जब ब्रह्म सृष्टियों ने इच्छा की कि हमें कुछ देखना है, तब सृष्टि की रचना हुई, वो किसके लिए? उसी प्रेम के कारण। अब जब ब्रह्म सृष्टियां इस दुनिया पे आए, अनेकों धर्मशास्त्र को यहाँ पे भेज दिया गया, कुरान के नाम पे, Veda के नाम पे, बाइबल के नाम पे, अनेकों शास्त्र यहाँ पे है। अब वो शास्त्र किसने भेजा? स्वयं धामधनी ने भेजा गया। तो वो क्यों? सिर्फ एक प्रेम के लिए। वो क्या है? चमत्कार नहीं तो वो क्या है? वो चमत्कार जो बातूनी रूप से दिख रहा है वो हमें दिखाई नहीं देता। आज गांगजी भाई और श्यामा जी को इस प्रकार से दर्शन दिया गया, वो क्यों दिया गया? इसीलिए कि हम जो ब्रह्म सृष्टियां यहाँ इस दुनिया में आज दिन तक भटक रहे हैं वो जाग सके, वो भी एक चमत्कार है। और आज इस प्रकार से हम स्वयं Tartam-Vani हमारे सामने बैठा हुआ है और आज इतने बरस के बाद तक भी हम वाणी और बीतक का अध्ययन कर पा रहे हैं, वो क्या है? वो भी तो एक चमत्कार ही है। लेकिन इस चमत्कार को हम ना देखकर हम वो जाहिरी चमत्कार देखना चाहते हैं जिसके कारण हमें प्रत्यक्ष रूप से वो मेहर मिले। लेकिन मेहर उसी को मिलता है जो जाहिरी चीजें देख सके। उसी कारण से गांगजी भाई जिसने सिर्फ जाहिरी नहीं देखा, जिसने स्वयं बातूनी मेहर को भी देखा, तब जाकर वो इस्लाम अर्थात Nijanand में प्रवेश किए। और प्रवेश करने के बाद अब वो क्या-क्या करते हैं और कौन-कौन शामिल होते हैं आगे बताते हैं।
दो बेटी श्याम जी की, हरबाई लालबाई।
तो श्याम जी की बेटी है धरबाई और बालबाई।
लाड़बाई।
तो इस प्रकार से वो लोग भी अब अपने धाम धनी के ऊपर समर्पित होते हैं और वो धाम धनी की सेवा करते हैं।
अब कहो कबीला श्री मेहराज का, करी श्री देवचंद्र जी मेहर।
तो किस प्रकार से अपने सुंदर साथ के ऊपर स्वयं धामधनी ने मेहर किया। सुंदर साथ का आगमन किसको पसंद नहीं होता। हर कोई आज जितने भी जागने की लीला हो रही है, जितने भी कष्ट उठाया जा रहा है, वो इसीलिए उठाया जा रहा है कि हर कोई ब्रह्म आत्मा को ढूंढने के प्रयास कर रहा है और जब तक उस साकुंडल की आत्मा ना मिल जाए तब तक के लिए इस ब्रह्मांड का अटकाव निश्चित है। साकुंडल और साकुमार की आत्मा जागने के बाद ही इस दुनिया का क्या हो जाएगा, अखंडता और नश्वर हो जाएगा। इसलिए आज दिन तक उस ब्रह्म सृष्टि को जगाने का वो दौर चला आ रहा है। ये छठवें दिन के लीला में भी हम उस ब्रह्म सृष्टि को ही ढूंढ रहे हैं जो जाग जाए और ये संसार अखंड होने के बाद हर कोई अपना अपना घर चले। उसी दौरान जब देवचंद्र जी भी अब अपने सुंदर साथ को ढूंढते हैं तो उस समय वो किस प्रकार से पुरुषार्थ करते हैं। जब भी कोई सुंदर साथ नया आता है तो वो खुश होते हैं। आज यदि कोई सुंदर साथ हमारे सामने नया आता है तो क्या हम बातें करते हैं? क्या हमने कभी पूछा है कि आपको कितना दुख है या नहीं? क्या हमने ये सोचा है कि हमारे इधर उधर बैठने वाले जो सुंदर साथ है उनसे बोलना चाहिए ये भाई या नहीं? हम दूसरे समाज से सीखें थोड़ा सा, हम उन क्रिश्चियन समाज से सीखे। जब कोई भी यदि बाहर से कोई प्रवेश करता भी है, भाई परिचित भी ना हो, वो आकर पहले सत्कार करते हैं। सत्कार करते ही मन में क्या उठता है, एक आदर का भाव उठता है और मन में उमंग उठता है। जब प्रवेश करते हैं तब वो ज्ञान की बातें करने लगते हैं, वो अनावश्यक बातें नहीं करते हैं। वो बातें करते हैं तो उसी गॉड फादर के जो आएंगे और हमें इस पृथ्वी पे स्वर्ग दिलाएंगे। तो इस प्रकार के जो ज्ञान की बातें करते हैं तो हमें जो बाइबल के प्रमाण के द्वारा ही वो देते हैं। तो इस प्रकार से जब वो बातें हो रही है, बातें तो तारतम्य ज्ञान का ही हो रहा है, वो तो सिर्फ तारतम्य ज्ञान पढ़ने वाले को पता है, लेकिन फिर भी उस समाज से भी हमें सोचना चाहिए कि क्या वो लोग करके आज अपने उस संख्या को बढ़ा रहे हैं जिससे वो अपना ज्ञान को फैला रहे हैं। लेकिन जो ब्रह्म आत्मा है कहने वाले हम हैं, हम अपने समाज को एक छोटे से स्तर पे क्यों ले जा रहे हैं? क्योंकि हम पहले बात आगमन में ही उस सुंदर साथ को सत्कार नहीं करते। हम ज्ञान की ऊंची ऊंची बातें तो कर देते हैं, लेकिन अपने सुंदर साथ को देखकर ये तक कह नहीं पाते कि आप क्या ठीक हो।
जब ये भाव ही नहीं रह जाता, जब ब्रह्म सृष्टि का तो वो इतना ऊंचा प्रेम है, यहाँ पे जब हम आते हैं तो हमारे पास वो थोड़ा सा भी प्रेम नहीं रह जाता, तो हम सुंदर साथ कहलाने के लायक नहीं रह जाते। तो इस प्रकार धनी श्री देवचंद्र जब भी उनके चर्चा में और सत्संग में जब भी कोई सुंदर साथ आते हैं तो वो खुश होते हैं। वो खुश होते हैं कि कोई एक ब्रह्म आत्मा आकर स्वयं खुद को जगा रही है और धाम धनी भी इसी कारण से मुझे मेहर कर रहे हैं। तो इस प्रकार उस चर्चा के दौरान क्या होता है, वहाँ पे और कुछ चर्चा नहीं होती, बस होती है तो आत्मा के विषय में कि तुम ब्रज में आए थे, तुम उसके बाद रास पे गए और उसके बाद तुम परमधाम पे गए और इच्छा बचे रहने के कारण इस दुनिया में फिर से आए। यही बार बार दोहराने के बाद भी यदि समझ में नहीं आता था तो उनको प्यार से बता दिया जाता था, उनको लीला के द्वारा कुछ लोभ दिखाया जाता था कि आते रहना। कभी सोने के कचौड़ी दिया जाता था, कभी सोने के चमचे दिए जाते थे। क्यों ये चमत्कार किस लिए किया गया? सिर्फ इसीलिए कि मोह से भी वो बच के आ जाए, चर्चा सुन ले और अपना आत्म जागृति कर ले। तो इस प्रकार से उस समय की बात है कि वहाँ पे स्वयं धाम धनी कुछ उपाय लगा रहे हैं कि अपने सुंदर साथ को कैसे जगाया जाए। तो सिखापन यही है कि हम भी इस समय पे किस प्रकार से अपने सुंदर साथ को जगा सकते हैं, किस प्रकार से बाहर के जो परभाई है वो परभाई भी हमारे ही सुंदर साथ है, तो उनको भी बुलाने के तरीका क्या-क्या हो सकते हैं। साम दाम दंड भेद ये हर चीज़ प्रयोग कर लेना चाहिए, वो चीज़ें जिसके द्वारा वो ब्रह्म सृष्टि जागृत हो जाए। तो इस प्रकार से वो जागृत करने के बाद अब यहाँ पे क्या होता है,
वासना ठाकुर गोवर्धन की गुणवंती बाई नाम।
तो वहाँ पे वासना ठाकुरन की यहाँ पे कहा गया है कि कोई भी आत्मा यदि आती थी और पहचान हो जाता था कि वो ब्रह्म आत्मा है तो उनको एक नाम दिया जाता था, क्योंकि वो बुलाने के एक तरीका है कि वो परमधाम की एक सखी हैं, तो उनको एक बड़ाई दिया जाता था, तो इस कारण से उनको नाम दिया गया।
और भाई ठाकुर श्री श्यामल जी ए पीछे लाई ईमान।
तो भाई श्यामल जी ने भी पीछे ईमान लाया। आगे
प्रेम जी की सोहबत से ए फल पाया इनसे।
तो प्रेम जी के जो सोहबत अर्थात सानिध्य के कारण ही उन श्याम भाई जी ने क्या किया, श्याम भाई जी को ये तारतम्य ज्ञान मिला। हो सकता है यहाँ पे जो बैठे हुए हम सुंदर साथ हैं, किसी ना किसी माध्यम से धामधनी से जुड़े हुए हैं।
धामधनी के ज्ञान से हम किसी न किसी के व्यक्तित्व के द्वारा, किसी न किसी के सुनाने से ही हम इस तारतम ज्ञान से अपने धामधनी से जुड़े हो। तो वो धामधनी किस प्रकार से सुंदर साथ के तन में बैठकर हमें ज्ञान देकर घर में आकर अपना जागनी का ये लीला किया, तो अब हम जाकर आज इस स्थान पे बैठ पा रहे हैं। तब जाकर हम आगे के जो इच्छाएं हैं, जो आगे के जो चरण है, जो आगे का जो कदम है, उसको जान पा रहे हैं। तो इस कारण से अब जब सब सुंदर साथ इस प्रकार आगमन कर लेते हैं, आगमन करने के बाद धामधनी यही चाहते हैं कि अब जल्दी से जल्दी हम क्या करें, जागनी का लीला करें। तब दोनों स्वरूप का जो मिलाप है, स्वयं जो मिहिराज जी अब किस प्रकार से अपने धामधनी से मिलते हैं, किस प्रकार से वो अपने आत्मा की जागृति करते हैं, तो इस बितक में हम कल की लीला पे बताएंगे। तो आज हमने यही जाना कि किस प्रकार स्वयं धामधनी ने यहाँ पे देवचंद्र जी को तीसरे दिन के अर्थात तीसरे यहाँ पे लीला हुए जिसमें दर्शन मिला, और किस प्रकार से हमने ये जाना कि हमें भी किस प्रकार गांगजी भाई के तरह ही अपने सुंदर सत के प्रति प्रेम करना चाहिए, और किस प्रकार हम अब उस ज्ञान को लेते हुए आगे अपने सुंदर साथ के लिए जिए। तो यही ज्ञान को हमने आज को जाना और इस ज्ञान को यहीं तक विराम करते हैं। चौपाई दोहराएंगे।
श्री महामति कहे ए साथ जी,
श्री महामति कहे साथ जी,
इन साथ की सिफत,
इन साथ की सिफात,
सो तो आगे होएगी,
सो तो आगे होएगी,
बखत रोज क्यामत,
बखत रोज कयामत,
बखत रोज क्यामत।
बखत रोज कयामत।
बोले Shri-Prannath प्यारे की जय।